Hello everyone, this is Nishant and you are watching coders feed. तो आज का हमारा लेक्चर नंबर 39 है। हमने अपने 38 लेक्चर्स यानी कि 0 से लेके 38 यानी कि टोटल 39 लेक्चर्स हमने कंप्लीट कर लिए थे अपनी सीरीज़ के, और ये हमारा फोर्टीएथ लेक्चर है हमारी सीरीज़ का, जिसका हमने नाम दिया है लेक्चर नंबर 39, जो कि हमारा java के Constructors, java Constructors. तो आज के हमारे लेक्चर कंटेंट्स में हम क्या पढ़ेंगे कि what are the java constructors, कि java Constructors होते क्या हैं, important points of java Constructors की कुछ पॉइंट्स पढ़ेंगे कि क्या क्या होते हैं, मतलब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे java Constructors में, और कंस्ट्रक्टर के पैरामीटर्स को पढ़ेंगे। तो यहाँ पर हमारा सबसे पहला टॉपिक है कि what are the Constructors, कि हमारे Constructors क्या होते हैं। तो कि a constructor in a Java is a special method which is which is use to initialize the objects. जो हमारा कंस्ट्रक्टर होता है वो एक स्पेशल टाइप का मेथड होता है जो कि ऑब्जेक्ट्स को इनिशियलाइज करने का काम करता है। लाइक हम एट्रीब्यूट की कोई वैल्यू दे देते हैं पहले से अपने क्लास के अंदर और फिर हम उसको इनिशियलाइज करते हैं, वो हम कंस्ट्रक्टर की हेल्प से करते हैं। The constructor is called when the object of the class is created. अब हमारा जनरली क्या होगा, हमारा कंस्ट्रक्टर तभी तो कॉल होगा, लाइक अगर हम कोई वैल्यू दे रहे हैं किसी भी एट्रीब्यूट में या फिर हम कोई भी कंस्ट्रक्टर बना रहे हैं, तो जब तक हम ऑब्जेक्ट को वैल्यू नहीं देंगे तब तक हमारा कंस्ट्रक्टर जो है वो कॉल नहीं होगा। इसको हम ऐसे प्रोग्राम से समझेंगे तो इसमें हमारा जनरली इसका यूज़ हमारा इनिशियल वैल्यूज़ को सेट करने में किया जाता है। तो हम इसको प्रोग्राम से समझते हैं। तो जैसे कि हमारे मान लो यहाँ पर हमारी एक कॉन क्लास नाम से हमारी क्लास बनी हुई है, तो यहाँ पर हमने क्या किया, यहाँ पर हमने कॉन क्लास नाम से हमने अपनी क्लास बना रखी है। इंटीजर एक्स यानी कि ये हमारा क्लास का एट्रीब्यूट है, ठीक है, ये हमारा क्लास एट्रीब्यूट है, और ये हमारी पब्लिक कॉन क्लास। तो ये हमने यहाँ पे क्या किया है, ये हमने कंस्ट्रक्टर बनाया है जो कि सेम होगा अपनी क्लास के नेम से। तो यहाँ पर हमने कॉन क्लास नाम से यहाँ पर हमने कंस्ट्रक्टर बनाया, यहाँ पर मैं एक्स की वैल्यू दे रखी है हमारी 25। तो चलो हमने क्या किया, यहाँ पर अपना कंस्ट्रक्ट कर लिया यहाँ पे क्लास, हमने अपने कंस्ट्रक्टर यही होगा हमारा कि इसी को हम कह सकते हैं कि एट्रीब्यूट हमारी होता है ना, ये एट्रीब्यूट एक्स जो हमारा एट्रीब्यूट दिया ना उसको वैल्यू असाइन करती है, ठीक है। तो यही हमारा कंस्ट्रक्टर होता है कि public static void main string argument से तो हमारा दे रखा था, मेन है अपना। तो हमने क्या किया, यहाँ पे अपना ऑब्जेक्ट को यानी कि जो ऑब्जेक्ट को अपनी क्लास से डिनोट कर लिया। तो यहाँ पे हमने क्या किया, ऑब्जेक्ट को अपनी क्लास डिनोट कर दी। तो यहाँ हमारा क्या हो गया, ऑब्जेक्ट हो गया। तो हम system dot out dot print L N में हमारा माई ऑब्जेक्ट डॉट एक्स यानी कि एक्स की वैल्यू जो कि ऑब्जेक्ट में है, मतलब ऑब्जेक्ट अपनी एक्स की वैल्यू को हमने ऑब्जेक्ट बना दिया है, और जब हम उसको प्रिंट करेंगे तो यहाँ पर हमारा 25 प्रिंट होके आ जाना चाहिए। तो अगर हम इसको अपनी IDE पर देखें तो जैसे कि आप देख सकते हैं हम अपनी eclipse IDE में आ चुके हैं। हमने माई फाइल इन्फो पे क्लिक किया, इसमें हमने SRC पर जाकर राइट क्लिक किया, न्यू पे गए और न्यू पे जाके हमने अपना एक पैकेज बना लिया है।
इसका नाम हमने अपना Constructors रख दिया है। अब हमने इसको फिनिश कर दिया। तो जैसे कि हम देखते हैं कि हमारा एक Constructors नाम से पैकेज बन चुका है। अब हम इसी पैकेज में अपनी एक क्लास बना लेते हैं, न्यू पे जाते हैं और अपनी क्लास बनाते हैं। क्लास का नेम हम अपना क्या रखेंगे, क्लास का नेम हम रखेंगे अपना कॉन क्लास, कि हमने यहाँ पे कॉन क्लास नाम से अपनी क्लास बना ली। पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन को हमने टिक किया और इसको हमने फिनिश कर दिया। तो यहाँ पे हमारा डिफ़ॉल्ट कोड जो है वो बन के आ गया है। तो अब हमारी ये कॉन क्लास थी, तो यानी कि हमने अपनी क्लास कॉन क्लास नाम से बना रखी थी। अब हम इस क्लास के अंदर क्या करेंगे कि इंट एक्स डिक्लेयर कर लेंगे, ठीक है। ये जो हमारा क्लास एट्रीब्यूट है ना, हम उसको डिक्लेयर कर लेंगे इंट एक्स। अब हम नीचे क्या करेंगे, अब हमको कंस्ट्रक्टर क्रिएट करना है, ठीक है। तो अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे पब्लिक पब्लिक कॉन क्लास, ये हमने अपने यहाँ पे कंस्ट्रक्टर बना लिया है। अब कंस्ट्रक्टर किस काम आता है, वैल्यू को इनिशियलाइज करने के लिए। तो हम यहाँ पे क्या देते हैं, एक्स को कोई वैल्यू दे देते हैं, जो कि मान लो हमने दे दी 25। तो हमने अपने एक्स को हमने 25 वैल्यू दे दी है। यहाँ पर हमें इंटीजर वगैरह देखा है ना, आपने कुछ नहीं दिया है क्योंकि हम ऑलरेडी अपनी क्लास में असाइन कर चुके हैं एक्स को। तो यहाँ पर बस हमने एक्स इक्वल्स टू 25 जो हमने यहाँ पे कंस्ट्रक्टर को अपनी वैल्यू दे दी है कि मतलब इनिशियलाइज कर दिया हमने अपनी वैल्यू। तो, तो अब हम मेन में आ गए, हमको कुछ नहीं करना, हमको बस ऑब्जेक्ट असाइन करना है अपनी कॉन क्लास को। जो हमने कॉन क्लास, कॉन क्लास मतलब कंस्ट्रक्टर के लिए क्लास बनाई थी, तो हमने शॉर्ट फॉर्म में इसको कॉन क्लास ले लिया। और ऑब्जेक्ट लिए हम माई ओ बी जे ही जनरली ले लिया करते थे, इक्वल्स टू न्यू, ठीक है। यहाँ पर हमने इसको जो अपना ऑब्जेक्ट था उसको डिक्लेयर कर लिया है, अपने ऑब्जेक्ट को मतलब अपनी क्लास को एक ऑब्जेक्ट दे दिया है। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, तो हम सिस आउट करते हैं, कंट्रोल स्पेस दबाते हैं, तो हम देखते हैं यहाँ पर हम क्या प्रिंट करेंगे। तो हमको जस्ट कुछ नहीं करना, माई ओ बी जे डॉट एक्स रखना है यहाँ पे। तो यहाँ पर हमने माई ओ बी जे डॉट एक्स रख दिया है। तो अब एक चीज़ समझ गए होंगे कि हमने कंस्ट्रक्टर नाम से यहाँ पे पैकेज बनाया था, यहाँ पर हमने क्लास बनाई थी कॉन क्लास नाम से, जिसके अंदर हमने क्लास एट्रीब्यूट इंटीजर एक्स दे दिया, ठीक है। अब हम जो इंटीजर एक्स हमने क्लास एट्रीब्यूट दिया था, अब हम उसको कंस्ट्रक्ट करना चाहते हैं, तो कंस्ट्रक्ट करने के लिए हम वैल्यू को इनिशियलाइज करेंगे। तो हमने एक्स के लिए वैल्यू इनिशियलाइज करी 25, ठीक है। अब public static void main string arguments, इसके अंदर हमने क्या किया, अपनी con class my object new con class, यानी कि इसका मतलब क्या होता है कि हमने अपनी क्लास को ऑब्जेक्ट डिनोट कर दिया, तो हमने माई ऑब्जेक्ट नाम से अपनी क्लास को एक ऑब्जेक्ट दे दिया। हम system dot out dot print L N में हमारा जो माई ऑब्जेक्ट था, माई ऑब्जेक्ट के अंदर हमने क्लास एट्रीब्यूट रख दिया जो कि वैल्यू को एक्सेस करने का काम करेगा ऑब्जेक्ट। अब हम क्या करते हैं, अपने इसको प्रोग्राम को रन करते हैं। हम इस प्रोग्राम को रन करते हैं तो देखते हैं कि हमारा 25 प्रिंट होके आके प्रिंट हो गया है।
तो यहाँ पर हमारा आउटपुट 25 आ गया है। तो यहाँ पर हमारे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी दे रखे हैं कंस्ट्रक्टर के ऊपर जिनको हमें समझना ज़रूरी है। कि सबसे पहले हमारा दे रखा है कि constructor name must match the class name. जैसे कि आपने हमारे प्रो, अपने प्रोग्राम में देखा था, जैसे कि आपने यहाँ पे देख रखा है कि कंस्ट्रक्टर का नेम जो है वो क्लास नेम से मैच हो रहा है, यानी कि जो कि मैच होना ज़रूरी है तभी ये कंस्ट्रक्टर को वैल्यू जो होगी इनिशियलाइज हो पाएगी। अगर ये नहीं होगा ना मैच तो दिक्कत हो जाएगी, तभी ये इनिशियलाइज नहीं कर पाएगा। तो it can not have a return type value like void, मतलब इसमें ना रिटर्न टाइप के कोई किसी भी टाइप का रिटर्न नहीं करती है वैल्यू। देखा होगा आपने यहाँ पे ना पब्लिक में ना यहाँ पे रिटर्न, यहाँ पे कोई वॉइड मेन कुछ नहीं दे रखा है। पब्लिक क्लास यहाँ पे होता था ना तो पब्लिक वॉइड वगैरह कुछ नहीं दे रखा है, जैसे यहाँ पब्लिक स्टैटिक दे रखा है, तो ये किसी भी तरीके का रिटर्न नहीं करता है। तो यहाँ पे देखा constructor is called when the object is created. Constructor तभी कॉल होता है जब हमारे ऑब्जेक्ट क्रिएट होते हैं, जैसे कि यहाँ पर हमने ऑब्जेक्ट को क्रिएट कर रखा है तभी हमारा कंस्ट्रक्टर कॉल होगा, वरना हमारा कंस्ट्रक्टर कॉल नहीं होगा। All the classes have the constructor by default. हर एक क्लास में बाय डिफॉल्ट कंस्ट्रक्टर होता है। लाइक यहाँ पर हमने इंटीजर एक्स इक्वल्स टू फाइव दे दिया तो हमें इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी ना, हम सीधे ही हमारी वैल्यू प्रिंट होके आ जाएगी। तो हर एक क्लास में कंस्ट्रक्टर बाय डिफ़ॉल्ट होता है, लेकिन बस डिफरेंस इतना ही होता है, अगर आपने कंस्ट्रक्टर नहीं क्रिएट किया क्लास के लिए तो क्लास जो मतलब जो हमारा प्रोग्राम है, मतलब जो हमारा जावा है वो ऑटोमेटिकली हमको एक कंस्ट्रक्टर बना के दे देगा। बस डिफरेंस इतना आ जाएगा कि हमको वैल्यू इनिशियलाइज होके नहीं मिलेगी, वैल्यू हमको ऑलरेडी अपनी क्लास के अंदर ही देनी पड़ेगी। तो फिर कंस्ट्रक्टर बनाने का फ़ायदा ही क्या होगा। तो अब जैसे कि हमारा अगला दे रखा टॉपिक कि कंस्ट्रक्टर पैरामीटर्स क्या होते हैं। तो constructor can also take parameters which is use to initialize objects. तो यहाँ पर हमारे कुछ पैरामीटर्स भी होते हैं कंस्ट्रक्टर के जो कि ऑब्जेक्ट्स को इनिशियलाइज करने का काम करते हैं। तो जैसे कि हम अपनी IDE पर आ जाते हैं, तो यहाँ पे जैसे कि हमारे कॉन क्लास था, तो हम इसमें अंदर एडिट करते हैं। तो अब हम क्या करते हैं, हम इसमें पैरामीटर पास करके देख लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे हमने इंटीजर x दे रखा था, ठीक है। अब हम इसके अंदर पैरामीटर पास करना तो आपको कॉन क्लास में इसके अंदर कुछ करने की नीड नहीं है, ये मैं अंदर से ख़त्म कर देता हूँ। और एक क्या काम करता हूँ, इसके अंदर एक पैरामीटर पास करता हूँ इंट वाई नाम का, जो कि बाद में ऐड हो या असाइन करे वैल्यू हमारे x को। वो वैल्यू x को कैसे असाइन करेगा, तो उसके लिए हमें x इक्वल्स टू वाई देना पड़ेगा। और यहाँ पर हमको हमने सेमी कॉलन लगा दिया, x इक्वल्स टू वाई उसे हमने यहाँ पे दे दिया है। अब यहाँ पर हमने न्यू कॉन क्लास बना रखा है, तो यहाँ पर हमने दे दिया चलो ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव है। और जब हम इसको रन करेंगे तो हम देखते हैं कि हमारे प्रोग्रामिंग में हमारा 25 ही प्रिंट होके आएगा। तो कैसे समझते हैं कि हमारे पैरामीटर्स को कैसे हमने पास किया? जस्ट कुछ नहीं किया, पहले हम इनिशियलाइज करते थे, डायरेक्ट वैल्यू दे देते थे, लेकिन अब हमने यहाँ पे क्या कर दिया कि इंट में हमने y यानी कि एक पैरामीटर पास कर दिया। अब पैरामीटर पास कर दिया तो पैरामीटर की वैल्यू भी हम कभी ना कभी देंगे। तो जब हम ऑब्जेक्ट को डिक्लेयर कर रहे होंगे तभी अपने हम क्लास में जो हमारा ऑब्जेक्ट हमारा कंस्ट्रक्टर है उसको हमने एक वैल्यू दे दी 25, तो हमने यहाँ दी है y की वैल्यू, ठीक है। और ये हमने x, अब हम क्या कर रहे हैं, ऑब्जेक्ट को x की वैल्यू मांग रहे हैं ऑब्जेक्ट से, तो ऑब्जेक्ट को हमने x इक्वल्स टू वाई, अब x की वैल्यू वो कैसे देगा, अगर यहाँ पे जनरली हमारा y नहीं होता और सिर्फ x होता तो ये तो एरर दे देता, लेकिन यहाँ पर हमने already x equals to y दे रखा है, यानी x को y की वैल्यू असाइन कर रखी है। तो माई ऑब्जेक्ट डॉट एक्स जब हमने रखा तो हमारा 25 प्रिंट होके आ गया था। और यहाँ पर कंस्ट्रक्टर पे हम राइट क्लिक करते हैं और यहाँ पे अपनी एक क्लास बना लेते हैं। क्लास हम किस नाम से बनाएंगे, हमने बाइक नाम से अपनी क्लास बना ली है और यहाँ पर हमने पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन को टिक कर दिया और हमने इसको कर दिया है यहाँ पे फिनिश। अब हमारे मल्टीपल पैरामीटर्स यहाँ पर हमको पास करने थे, तो हमने बाइक नाम से अपनी एक क्लास बना रखी है। अब हम यहाँ पे क्या करते हैं, इंटीजर लेते हैं। इंटीजर में हम क्या लेंगे, मॉडल ईयर। यहाँ पर हमने मॉडल ईयर मतलब कि किस साल की हमारी बाइक है वो हमने एक अपने इंटीजर मतलब एक इंटीजर में हमने मॉडल ईयर ले लिया है, एक क्लास एट्रीब्यूट अपना डिनोट कर दिया है। अब हम क्या अगला क्या करते हैं, अब अगला हम स्ट्रिंग ले लेते हैं। स्ट्रिंग, स्ट्रिंग में आप क्या रखते हैं, स्ट्रिंग में आप अपना रखेंगे मॉडल का नेम। मॉडल नेम, क्या आपका मॉडल का नेम क्या है वो आप स्ट्रिंग में लेंगे, क्योंकि स्ट्रिंग में हमारा नेम्स वगैरह ये सब हमारे स्ट्रिंग में आते हैं। अब आप यहाँ पे क्या करेंगे, अब आपको अपना कंस्ट्रक्टर बनाना है, तो आपने यहाँ पे क्या किया, पब्लिक, पब्लिक बाइक लिया, ठीक है, बाइक नाम से आपने यहाँ पे कर दिया ना, पूरी तरीके से अपना कंस्ट्रक्टर बना रहे हैं। तो आप यहाँ पे क्या करेंगे, इंट लेंगे। इंट में आपने क्या यहाँ पे डिनोट किया कि आपने ईयर दे दिया है, स्ट्रिंग आप देंगे तो स्ट्रिंग में आपने यहाँ पे क्या किया, ईयर दे दिया है, यहाँ पे आपने नेम दे दिया है। हम क्या करते हैं यहाँ पे सेमी कॉलन अपना मतलब करली ब्रेसेस अपना खोल लेते हैं। अब करली ब्रेसेस में हम क्या करते हैं, मॉडल ईयर आपने डायरेक्टली इक्वेट कर दिया है अपने ईयर से, ठीक है, इक्वेट जैसे हमने x इक्वल्स टू वाई पिछले में इक्वेट किया था वैसे हम यहाँ पर हमने इक्वेट कर दिया, ठीक है। अब हम मॉडल नेम, मॉडल नेम किसको असाइन करना चाहते हैं, ठीक है, मॉडल नेम हमने नेम को असाइन कर दिया। अब हम यहाँ पर अपनी क्या आ गए हैं, मेन में आ जाते हैं। अब हमने क्या किया था, इसके अंदर अपने कंस्ट्रक्ट भी कर लिया, यानी वैल्यू को इनिशियलाइज भी कर लिया, अपने एट्रीब्यूट भी डिक्लेयर कर लिया और क्लास तो बना ही ली थी। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं कि अपने बाइक, माई बाइक इक्वल, अब यहाँ पे हमारा माई बाइक जो है वो हमारा ऑब्जेक्ट है न्यू। तो आपने क्या किया, आपने माई बाइक नाम से अपना ऑब्जेक्ट बनाया और बाइक जो थी आपकी क्लास थी। अब एज हमें कंस्ट्रक्टर उसको लेना है, तो हमने क्या किया, उसका मॉडल ले लिया 2020 का जो मॉडल है वो हमारा बिल्कुल नया है, 2020 का ही है।
और उस बाइक का नाम क्या है हमारा B M W R R से। जैसे कि हमारा पैकेज में दे रखा है आपका Constructors, ठीक है। पब्लिक क्लास आपने एक बाइक नाम से क्लास बनाई थी जिसमें आपने एक इंटीजर यानी कि एक ईयर के लिए, ईयर क्या होता है नंबर्स में होते हैं, तो आपने इंटीजर एक मॉडल ईयर नाम से एक इंटीजर डेटा टाइप में एक वेरिएबल लिया, यानी कि जिसे हम एट्रीब्यूट बोलेंगे अपना क्लास एट्रीब्यूट, और एक हमने स्ट्रिंग टाइप का क्लास एट्रीब्यूट लिया। पब्लिक बाइक आपने लिया कि इंट ईयर नाम से एक अपने पैरामीटर पास किया, एक ईयर नाम से और एक नेम नाम से, ठीक है। अब मॉडल ईयर को आपने डायरेक्टली ईयर से डिनोट कर दिया कि ईयर ही है आपका मॉडल ईयर, मतलब उसमें क्या आप लेकर अपना डिनोट करेंगे ईयर को। मॉडल नेम उसमें आप बताएंगे अपने नेम को, ठीक है। तो public static void main string arguments आपने लिया, बाइक में आपने माई बाइक यानी आपने क्लास जो है वो Constructors के साथ आपने डिनोट कर दिया। System dot out dot print L N में आपने क्या किया, ऑब्जेक्ट में वैल्यू पास की, तो my bike dot model year plus आपने स्पेस लिया my bike dot model name, तो ठीक है। तो इसी के साथ आपने जब इसको रन करके देखा तो जैसे कि आप यहाँ पे देख रखे हैं टू ट्वेंटी ट्वेंटी मतलब मॉडल है आपका ट्वेंटी, मतलब ईयर आपका ट्वेंटी ट्वेंटी और B M W R R series ये आपका मॉडल है। तो इसी के साथ आज का हमारा लेक्चर खत्म होता है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए।